नमस्कार दोस्तों मैं आप सभी का चिरपरीचित दोस्त उपस्तित हूँ आप सभी की सेवा में एक बेहद ही महत्तो पूर्ण चाहनकारी को ले करके जी हाँ आप सभी जानते हैं कि जब भी हमारे जोडों में दर्द हो जाता है तो बहुत सारी परिशानियों का हमें सामना कर और खास करके बढ़ती उम्र के साथ यह समस्या होँई जाती है आज कल ये एक आम समस्या बन गई है किसी के ओधनों में जोरोगों को दर्द की समस्या रहती हैं। लिए जोडों का दर्द शरीर के किसी भी हिस्से में हो सकता है काफी समय बैठे रहने से सफर करने से या उम्र बढ़ने से हमारे घुटने अकड़ जाते हैं या दर्द करने लग जाते हैं जिसे हम जोडों का दर्द या ज्वाइंट पेन कहते हैं कभी कभी घुटनों के दर् सित भंग हो जाती है तो हड़िया एक दूसरे से रगर खाने लग जाती है इससे सूजन डर्द एठन उत्पन होती है आईए जानते हैं सबसे पहले तो जोड़ों के दर्द के कारण के बारे में हड्डियों में मिनरल यानि की खनीज की कमी का होना अर्थराइटिस साइटी का काल्टिलेज का घिस जाना, खून का कैंसर होना, उम्र बढ़ने के कारण हड्डियों में मिनरल की कमी होना अब इसके लक्षनों को जानते हैं कि कैसे जानेंगे हम कि हम इस वीमारी के गिरफ्त में आ गये हैं या आने लगे हैं हड्डियों और जोड़ों के दर्द के हो जाना जोडों का कड़ापन खास कर सुबह में या यह पूरे दिन रह सकता है मरोड वेस्टिंग और फेसिकुलेशन अगर बुखार ठकान और वजन घटने जैसे लक्षन हो तो कोई गंभीर अंदुरूनी या संक्रामक बिमारी हो सकती है आपको डॉक्टर से बात करनी चा हल्दी और अद्रक दोनों ही एंटे इंफ्लामेंटरी गुणों से भर पूर होते हैं और ये दोनों हमें जोडों के दर्द से भी छुटकारा दिला सकते हैं दो ग्लास पानी आपको इसके लिए चाहिए होगा आधा चमच अद्रक पाउडर चीह होगा और आधा चमच बाल लीजिए और उसमें आधा चमच हल्दी और अधरक पाउडर डाल लीजिए और इस मिश्रण को 10-15 मिनट तक आग पर रहने दीजिए इसके बाद इसमें आप शहद भी डाल सकते हैं और इस काड़े का आनंद आप दिन में दो बार ले सकते हैं एक दिन में दो बार सेवन करेंगे तो आप देखेंगे कि आपके लिए बेहतर रिजल्ट नजर आने लगे हैं और कुछी दिनों में रिजल्ट आपके सामने होंगे इसके बाद है दूसरा उपाय मालिश से जोडों के दर्द का इलाज मालिश करने से जोडों के दर्द को आराम मिलता है मालिश लहसुन से जोडों के दर्द का इलाज कैसे करेंगे आये जानते हैं लहसुन की 10 कलियों को 100 ग्राम पानी एवं 100 ग्राम दूध में मिला कर पकाएं पानी जल जाने पर लहसुन खाकर दूध पीने से दर्द में लाब होता है 250 मिली लीटर दूध एवं उतने ही पानी में दो लहसुन की कलियां एक एक चमच सोट और हरड तथा एक एक चमच दालचिनी और छोटी इलाइची डाल कर पकाएं पानी जल जाने पर वहीं दूध पी जाएं आपको लाब होगा लहसुन की दो कलियां रोज सुबह खाली पेट खाएं सरसों के तेल में लहसुन की कलियां डाल कर भून लें और दिन में दो बार दर्द प्रभावित हिस्से पर इसका लेप लगाएं तथा मालिश करें इससे इस विधी से आपको बहुत लाब प्राप्त होगा आपके जो जोड़ों के दर्द से रहात दिला सकता है आपको एक कप नारियल के तेल को गर्म करने के बाद उसमें दो चमच लाल मिर्च पावडर के डाल दीजिए और इस मिश्रण को दर्द से प्रभावित जगह पर 15-20 मिनट लगा कर रखिए ये वीध आपके लिए काफी लाफदा इसाबित होगी जिहां इसके अलवा निर्गुंडी से जोड़ों के दर्द का इलाज निर्गुंडी के पत्तों का दस से 40 मिली लिटर रस लेने से अथवा सेकी हुई मेथी का कपरचन चुन 3 ग्राम सुबह शाम पानी के साथ लेने से वात रोग में लाव होता है यह मेथी वाला प्रयोग घुटने के वात रोग में भी लावदायक है साथ में वजरासन करें तो आपके लिए और ज्यादा लावकारी साबित होगा जिहां दोस्तों देखा आप सभी ने हम आप सभी के लिए जो आज और शधियां लाए थे यह जोड़ों के दर्द से रिलेटर थी क्योंकि आप बहुत सारी लोगों को इसके समस्या होने लगी है तो आप इससे छुटकारा पाना चाहते हैं तो यह आपके लिए बेहद ही सस्ती सुलब यानि के आसानी से मिल जाने वाली होमेड रेमेडिज हैं जिनके सहारे आप अपने जोड़ों के दर्द को बाई बाई बोल सकते हैं तो यह थी आज की हमारी जानकारी आप सभी के लिए अगले एपिसोड में हम आप सभी से जुड़ेंगे एक और बेहद ही महतोपून जानकारी को ले करके तब तक के लिए धन्यवाद नमस्कार दोस्तों